हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रेखा और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर का बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता। तो आज मैं आपको टमाटर और आलू से ज़बरदस्त टेस्टी पराठा तैयार करके बताऊंगी। कुछ अलग और कुछ नई तरीके से एकदम पराठा तैयार करेंगे। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और प्लीज़ अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ 250 ग्राम्स टमाटर ले लिए हैं, यानी कि चार टमाटर लिए हैं टोटल हमने। सबसे पहले हमें टमाटर को उबालना है। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। अब मैं चारों टमाटर को पानी में डाल रही हूँ और टमाटर को हमें तब तक उबालना है जब तक कि इसका छिलका नहीं निकल जाए, ये सॉफ्ट नहीं हो जाए। ये देखिए 10 मिनट के बाद हमारे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं और इसके छिलके भी अपने आप निकल रहे हैं। तो इसी टाइम हम गैस को बंद कर लेंगे और सारे टमाटर को गर्म पानी से निकाल देंगे और एक कटोरी में ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो ये देखिए सारे टमाटर ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे और टमाटर के सारे छिलकों को निकाल के मिक्सी के जार में डाल देंगे।
तो ये देखिए इसी तरह से सारे टमाटर के छिलकों को मैंने निकाल लिया है और इसे अब हम पीस लेंगे। और टमाटर को मैंने कट नहीं किया है क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है, तो हम ऐसे ही पीस सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है और एक कटोरी में डाल देंगे और इसे साइड में रख देंगे। अब हम करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस।
तो अब सबसे पहले पराठे के लिए आटा लगाकर तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ दो कप गेहूं का आटा ले लिया है और इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच ajwain जिसे हाथों से ऐसे क्रश करके डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच हम इसमें oil डाल देंगे। आप चाहे तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। जी हाँ, हम इस पराठे में हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे आटा लगाने के लिए, हम यहाँ टमाटर का पेस्ट यूज़ करेंगे जिससे कि एक अलग ही टेस्ट के साथ ये पराठा बनके तैयार हो जाएगा। तो अब इसमें टमाटर का थोड़ा-थोड़ा पेस्ट डालते हुए सॉफ्ट आटा लगाकर हमें तैयार करना है, क्योंकि जब भी हम भरवा पराठा बनाते हैं तो आटा चिकना और सॉफ्ट होना चाहिए जिससे कि पराठे बहुत ही स्वादिष्ट और बढ़िया बनते हैं। तो ये देखिए टमाटर का पेस्ट पूरा हो चुका है, यानी कि चार टमाटर लिए थे और दो कप आटा लिया था, तो एकदम ये परफेक्ट मेजरमेंट था। तो इसी तरह से मैंने ये आटा गूंथ के तैयार कर लिया है और इसे अच्छे से मसलने के बाद थोड़ा सा इसमें डाल देंगे oil और अच्छे से मसल लेंगे। तो अब इस आटे को 10 मिनट के लिए सूखे कपड़े से ढक के रख लेंगे। तो अब हम पराठे के लिए मसाला तैयार करेंगे।
तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल गर्म होने पर एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा हल्का चटक जाए इसी के साथ हम डालेंगे एक छोटा चम्मच साबुत दरदरा धनिया और इसी के साथ डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, जिसे मैंने हल्का दरदरा कूट लिया था।
सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें और थोड़ा सा भुनने के बाद इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे हींग पाउडर और मसाले को हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाते हुए इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा भून लेंगे। लहसुन का कलर हल्का चेंज होने पर डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी मसालों में अच्छे से मिक्स करेंगे और प्याज को हल्का सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो ये देखिए प्याज हल्के भून चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले, जिसमें मैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, एक छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। और इन्हें भी प्याज के साथ हल्का सा भून लेंगे तो प्याज और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भून चुकी हैं और प्याज भी हमारे एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। तो हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं। तो अब मैं डाल रही हूँ दो बड़े साइज़ के आलू, जिसे मैंने पहले उबाल के ऐसे क्रश करके रख दिया था। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ आधा कप मटर, जिसे मैंने पहले उबाल के रख लिया था। अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों को। और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू लो फ्लेम ही रखना है और इसी तरह से हमें मसाले को मिक्स कर लेना है। ये देखिए हमारा मसाला एकदम अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा नमक। नमक आप चेक करके कम ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ डालेंगे आधा छोटा चम्मच garam masala और इसी के साथ डालेंगे एक छोटा चम्मच अमचूर पाउडर यानी कि Mango powder. और मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों को डालने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए अच्छे से भून लेंगे। तो हमारा मसाला भुन के तैयार हो चुका है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें अब डालेंगे थोड़ी सी Kasuri Methi और इसी के साथ डालेंगे थोड़े से धनिए के पत्ते और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसी तरह से पराठे के लिए हमारा चटपटा सा मसाला बनके तैयार हो चुका है। मसाले को हल्का ठंडा होने देंगे और तब तक इधर हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। दस मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए हमें ऐसे दो से तीन मिनट तक इसी तरह आटे को अच्छे से मसल लेना है, जिससे कि हमारे पराठे एकदम सॉफ्ट बनके तैयार हो जाए। तो ये देखिए आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम सबसे पहले थोड़ा सा आटा ले लेते हैं। ये देखिए नींबू की साइज है, उसे थोड़ा सा आटा ज़्यादा ले रहे हैं और इसकी एक लोई तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले हमें इसको बेल लेना है। जिस तरह से नॉर्मली हम घर में रोटी तैयार करते हैं उसी तरह से इसे बेल लेना है और साइड से थोड़ा पतला बेलना है और बीच में से थोड़ा मोटा ही रखना है रोटी को। तो ये देखिए मैंने रोटी को बेल लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे मसाला। थोड़ा भर भर के ही मसाला डालेंगे जिससे कि पराठे बहुत ही टेस्टी बनेंगे। और इसी तरह से रोटी को ऐसे इकट्ठा कर लेंगे और इसके ऊपर से जो एक्स्ट्रा आटा निकलेगा ना उसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए इसी तरह इकट्ठा करिए और इसका आटा ऊपर से निकाल लीजिए और इसे एक फिर से एक लोई की शेप दे दीजिए। ये देखिए एकदम परफेक्ट दिख रही है ना।
इसी तरह हम हाथ से ऐसा करेंगे जिससे कि क्या होंगे कि हमारे पराठे फटेंगे नहीं। थोड़ा सा सूखा आटा ले लीजिए और इसके हल्के हाथों से इसे बेलना है, ज़्यादा जोर मत लगाइएगा, नहीं तो पराठा का सारा मसाला बाहर निकल जाएगा। तो ये देखिए हमने पराठा बेल के तैयार कर लिया है।
वैसे तो हम आलू के पराठे बहुत खाते हैं, लेकिन ये पराठा कुछ अलग ही होगा क्योंकि हमने आटे को लगाते हुए यहाँ पर टमाटर के पीस का यूज़ किया है। तो इसी तरह से हमें पराठे को सेक लेना है। गैस की आंच को हमें कम ही रखना है, नहीं तो क्या होगा कि पराठा एकदम क्रिस्पी नहीं होगा। तो ये घी लगाकर इसे अच्छे से सेक लीजिए।
और आप जब भी पराठे बनाएं तब आप पराठे को तवे पे डालते ही तुरंत घी मत डालिए, उसे थोड़ा सिकने दीजिए, उसके बाद घी डालिए। पराठा बहुत ही अच्छा बनके तैयार होता है। इसी तरह से हमें पराठे को सेक लेना है दोनों तरफ से। तो इसी तरह से हमारा टमाटर का चटपटा सा पराठा बनके तैयार हो चुका है नए अंदाज में। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और इस पराठे को आप दही अचार के साथ भी खा सकते हैं।
तो ये तो हमने एकदम बेसिक पराठा जो हर घर में बनता है तैयार कर लिया है, लेकिन मैं आपको एक नया तरीका पराठा बेलने के बता रही हूँ। सबसे पहले हमने एक लोई को लेके एक पतली सी रोटी को बेल लेना है।
तो ये देखिए एकदम पतली सी रोटी मैंने बेल ली है और इसके ऊपर हमें मसाला डाल देना है। मसाला आप भर के डालिए क्योंकि इसमें फटने का या फिर बेलते वक्त मसाला निकल जाए ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। अब हमें इसे क्या करना है, एक ट्रायंगल का शेप दे देना है। तो ये देखिए इसे मैंने एक ट्रायंगल का शेप दे दिया है। एकदम समोसे का आकार का सम, मतलब पराठा बनके तैयार हो चुका है और इसे बिल्कुल बेलना नहीं है क्योंकि इसे हमने पतली रोटी की तरह बेल लिया था पहले। और इसी तरह इस पराठे को हमें कम आंच पर सेक लेना है। ये देखिए एकदम ये सारे पराठे बनके एकदम तैयार हो चुके हैं, एकदम चटपटे से
आलू Tamatar Ke Parathe. और ये देखिए मैं आपको इसको खोल के दिखा रही हूँ, मतलब मसाला देख लीजिए पूरा भरा भरा दिख रहा है, क्योंकि पराठा बेलने की टेक्निक भी बहुत ही मायने रखती है। तो अगर आपको ये टमाटर का चटपटा सा पराठा बनाने का तरीका अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।